नमस्कार दोस्तों, प्रणाम, आदाब, जय हिंद। मैं हूं अतुल अवस्थी और स्वागत करता हूं आप सभी का आज के इस सेशन में, जहां शाम के छह बज चुके हैं और SSC CHSL की आज होगी सबसे इंटरेस्टिंग क्लास। जी हां, आज आपको सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन से मुखातिब कराऊंगा। आज के क्वेश्चन देख के तुम्हारा दिल खुश हो जाएगा कि सर आज के सेशन में तो मजा ही आ गई। तो चलो दोस्तों, आज के सेशन में देर नहीं करेंगे, चलेंगे, शुरू करेंगे और देखते हैं कि आज हम आपके लिए क्या कुछ लेकर आए हैं। और जो लोग भी प्रणाम की मुद्रा में माता रानी आपको खुश रखे, समृद्ध रखे, खूब जीवन में तरक्की दे, आप दिन दुगनी रात हजार नहीं करोड़ों गुना तरक्की करें, यही ईश्वर से कामना है। और 2022 में ईश्वर आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी से नवाजे, दिल से दुआ है आपके लिए। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन का आगाज करते हैं। जल्दी से मैक्सिमम लोग जुड़ना शुरू हो जाओ, मैक्सिमम लोग। आज एक तुमसे मैं बस दरखास्त ये चाहता हूं कि कोई भी टेलीग्राम चैनल हो, कोई भी व्हाट्सएप हो या कोई भी फेसबुक हो, आज ये वीडियो शेयर होनी चाहिए। आज मैक्सिमम जाना है और आज का सेशन केवल तुम देख लेना। अगर तुम्हारा दिल ना खुश हो गया, तुम कह दिए सर कसम से इस तरीके का क्वेश्चन मैंने कई बार देखा, आईबी में भी क्वेश्चन पूछा गया है, SSC CHSL में भी पूछा गया है, और जितने क्वेश्चन आज तक मैं आज जो कराने जा रहा हूं, आज तुम्हारा मतलब एक मिनट के लिए भी ना, जिसे कहते हैं ना सर पानी पीने जाएं, सर यहां जाएं, कहीं नहीं हिलोगे आज मैं, आज बहुत मजा आएगी। तो चलें शुरू करें आज का सेशन। सभी तैयार हो बेटा? Good good evening, good evening, good evening, ठीक है ना? ठीक है, चले। हाँ, thank you so much Ritima Chauhan, Harish, Harish Kumar, Poonam Kumari, Santuti Dubey, सभी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, नीलेश। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन का आगाज करते हैं। आज मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा आप लोगों से साथ मुखातिब इसलिए होना चाहता हूं क्योंकि आज का सेशन ना बहुत ही जानदार है। देखो किसी ने क्या बात कही है, आज लकी ने इतनी प्यारी बात कही है कि आपका दिल खुश हो जाएगा सुन के। और हमेशा इन चीजों को ना अमल किया करो। देखो लकी ने कहा, फलसफा समझो ना असरारे सियासत समझो। देखो कितनी अच्छी बात कही है कि फलसफा समझो ना असरारे सियासत समझो, जिंदगी सिर्फ हकीकत है इसे हकीकत समझो, जिंदगी सिर्फ हकीकत है इसे हकीकत समझो, जाने किस दिन हो जाएं हवाएं भी नीलाम यहां, जाने किस दिन हो जाएं हवाएं भी नीलाम यहां, अरे आज तो सांस भी लेते हो ना तो गनीमत समझो, आज सांस भी लेते हो तो गनीमत समझो, आज तुम जिंदा हो यही मान लो, हाथ पैर सलामत है यही मान लो, बुद्धि सलामत है यही मान लो, मां बाप है यही मान लो, एक प्यारी सी बहन है ये मान लो, दुनिया के सबसे रईस इंसान हो तुम। रही बात पैसा कौड़ी, तो भैया याद रखना उसको कमाने के लिए तुम्हारे पास थोड़ा सा एडवांस दिमाग होना चाहिए, दुनिया तुम्हारे कदम चूमेगी, ये अतुल अवस्थी की गारंटी है। बोलो बात सही है? तो चले दोस्तों, आज का सेशन स्टार्ट करें। देखो लकी ने बहुत प्यारी बात कही ना, मजा आएगी नहीं। मैं हमेशा बोलता हूं लकी रोज कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग बात लेकर आता है, तो एक बार लकी को भी सुन लिया करो। देखो कितनी अच्छी बात कही, फलसफा समझो ना असरारे सियासत समझो, जिंदगी सिर्फ हकीकत है इसे हकीकत समझो, अरे जाने किस दिन हो जाए हवाएं भी नीलाम यहां, अरे आज सांस भी लेते हो तो गनीमत समझो, आज सांस भी लेते हो तो गनीमत समझो। चलो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन मैं लेके आऊं, देख लो जरा कमेंट बॉक्स पे जो रेगुलर कमेंट कर रहे हैं, मैं सुबह शाम लगभग एक ही कमेंट दिखाता हूं, जो लोग कमेंट कर रहे हैं मेरी क्लास में कि उनको क्लास कैसी लगती है। तो चले 1500 प्लस हो जाओ तो पहला क्वेश्चन दिखाऊं मैं, क्योंकि आज के सेशन में हर क्वेश्चन की कीमत है मेरे भाई। और अगर तुमको लगे तो आज कमेंट सेशन के अंत में जरूर बताना कि भगवान कसम सर आज तो आपने दिल ही खुश कर दिया, ठीक है ना। जल्दी से 1500 हो जाओ, फिर मैं आज का पहला क्वेश्चन आपको मुखातिब कराता हूं। और 1000 लाइक दिखाना यार, कम से कम जितने लोग यार फटाफट फटाफट एक बार गुरु दक्षिणा तो शुरू में दे ही दिया करो कि सर आज का सेशन में ये रहा, ठीक है। जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ। चलें दिखाएं पहला क्वेश्चन। चलो पहला क्वेश्चन दिखाओ। चलो भैया ये रहा आज का पहला सवाल, और उस सवाल के लिए हम नेक्स्ट कर रहे हैं और कैलकुलेशन सोच के बताओगे आंसर क्या होगा। चलो तुम्हारे पास टाइमर के साथ मैं आंसर दे रहा हूं, आराम से तुम्हारा टाइमर है, सोच लो 21 सेकंड है तुम्हारे पास, पूरे आंसर क्या होना चाहिए, कोई दबाव नहीं है। बात समझ में आए तो एक बार जरूर आंसर बताना कि हां सर ये ऐसा होना चाहिए। जल्दी से सोच लो और बात उचित लगे तो समर्थन करना कि बात सही है, ठीक है। देखो जैसे मैंने कहा ना कि तुम इसको नहीं कर पाओगे या नहीं सोच पाओगे, तो कारण क्या है? ये नहीं है कि तुमको नहीं आता ना, तुमको ये नहीं पता है कि महाराज ऐसा भी होता है। जैसे अब मेरा जो मेरा एक सामान्य दिमाग क्या है, वो कहता है कि सर 4 और 6 से मेरे को 88 लाना है, तो अगर 4 और 6 से 88 लाना है तो 4 और 6 से मैं 88 कैसे ला सकता हूं? देखो एक छोटी सी समस्या की वजह से तुम वहां तक पहुंच नहीं पाते। बोले महाराज क्या, देखो एग्जामिनर की सोच देखो, उसने क्या किया, ये 4 है, बोले हां सर इसका वर्ग कर दिया, बोले सर ठीक है, प्लस 6 है इसका वर्ग कर दिया, बोले सर सॉरी इसका वर्ग कर दिया, और जैसे ही इसका वर्ग किया तो बोले कि सर इतना भी कर देने पर चार चौक सोलह होता है प्लस छह छंग छत्तीस होता है, साफ साफ दिख रहा है जोड़ेंगे तो 88 नहीं पहुंचेगा, अभी भी कुछ कमी है। मैंने कहा इसी कमी को उसने पूरी कैसे की है, इसी में 6 का स्क्वायर जोड़ दिया है, यानी 36 और जोड़ दोगे तो ये 88 हो जाएगा। बोले सर ये 6 कहां से आया, इसी का दोबारा दो बार स्क्वायर इसका जोड़ा है, इसका स्क्वायर दो बार जोड़ा है। जैसे हमने कहा 7 का स्क्वायर किया प्लस 2 का स्क्वायर किया, लेकिन नहीं, 2 का एक बार और स्क्वायर करो, यानी 2 का एक बार और स्क्वायर उसने जोड़ा है, तो ये 49 हो गया प्लस 4 हो गया प्लस 4 हो गया, 4 4 8 हो गया, 9 8 17 हो गया, टोटल 57 हो गया। बोलो बात सही?
मैं ये थोड़ी ना कहता हूं कि बहुत बड़ी रॉकेट साइंस है, but we have to know about that what is actually going on my dear. अगर उसने बोला कि तीन है तो तुम तीन का स्क्वायर तो ठीक है, लेकिन पांच का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर करोगे और यहां पे नौ प्लस पचास करोगे और तुमको उनसठ मिल जाएगा। बोलो उनसठ मिल जाएगा, बोलो बात सही है। और जिनका मैं मान लिया कि देखो जरूरी नहीं कि सबका हो ही जाए, लेकिन जिनका नहीं भी हुआ कम से कम मेरी आवाज तो सुन लो मेरे भाई, मेरी आवाज तुम्हारे कान तक जा रही है तो तुम कम से कम ये तो कह सकते हो महाराज जो पढ़ा जैसे पढ़ा वैसे ही कैलकुलेशन दिख रहा, इससे बाहर नहीं पूछेगा chsl में। कैलकुलेशन समझ में आ गया, आगे चले। कैलकुलेशन समझ में आ गया, आगे चले। चलो इसका आंसर बताओ। अगर बैक्टीरिया को माइक्रोस्कोप से रिलेशन है तो चांद का रिलेशन किससे होगा, जल्दी से बताओ। अब जैसे देखो 16, 15, 14, टाइमर बंद। क्यों बंद, मेरी बात समझना, क्योंकि ये सब क्वेश्चन ये है ना, इसको शास्त्रों में चूरनिष्ठ कहा गया। चूरन का भी सुपरलेटिव डिग्री जो होता है वो होता है ये कि महाराज इतना तो हम जानते हैं बैक्टीरिया को माइक्रोस्कोप से देखा जाता है, तो चांद देखने के लिए चांद तो चाहिए नहीं, है ना। ए चांद तू इतना इतरा कर मत देख, हमने भी कई चांद देखे, तुझमें तो दाग है हमने बेदाग देखे हैं। तो भैया ये जो चांद और रात तो नहीं होगा, सैटेलाइट हो नहीं सकता, टेलीस्कोप सही है, तो मतलब ये एकदम चूर्ण सवाल है। लेकिन हाँ, उपकरण से क्वेश्चन बनते हैं वो आपको पता होना चाहिए, उपकरण से सवाल बनते हैं, ठीक है। वो है टेलीस्कोप जिससे हम चांद देखते हैं। देखो इंसान की फुर्ती देखो, बोलो बात सही है। चलो आज का ये देखो शब्दकोश, रोज कोई ना कोई एक क्वेश्चन जरूर कराता हूं। चार वर्ड है, अब तुम बता दो इसका एग्जैक्टली डिक्शनरी ऑर्डर क्या होना चाहिए, इसका एग्जैक्टली डिक्शनरी ऑर्डर क्या होगा। आराम से देख लो, बात उचित लगे तो मेरा समर्थन करना। पूरा 21 सेकंड का टाइमर देता हूं बेटा, पूरा 21 सेकंड टाइमर देता हूं। अच्छा सुनो मेरी बात सुनो, देखो तुमको एक बात बताता हूं, ये ऑप्शन तुमको क्या कह रहा है हमको इतना बता दो। जो रोज मेरे साथ जुड़ते हैं, अगर तुमने पूरा डिक्शनरी ऑर्डर लगाया तो बेटा तुम्हारे लिए क्वेश्चन नहीं है। तुमसे ऑप्शन कह रहा है एक या चार में ही कोई ना कोई पहला आएगा, या तो एक पहले आएगा या तो चार पहले आएगा, यानी एक या चार में से ही कोई ना कोई पहला आएगा। मैं नहीं जानता, तुम्हारी कसम, दोस्ती की कसम मैं नहीं जानता, लेकिन ये मुझे कमेंट, ये मुझे ऑप्शन कह रहा है कि एक या चार में से ही कोई ना कोई पहला आएगा, तो मैं पहले तीन को हटा दूं और मैं पहले दो को हटा दूं तो एक अच्छी सांस लूं, ये अच्छा लगा मुझे। चलो अब एमए के बाद यहां पे डी है और यहां एमए के बाद सी है, तो पता चला महाराज तीन पहले आता है। हमने कहा जय जय सीताराम सीताराम। देखो ये देखो ये चला गया, दो बचा, बोले वाह रे सरकार क्या बात है। अब देखो मेरा विकल्प क्या कहता है, मेरे बात पे मत मानना, दो ऑप्शन मैंने हटा दिया, तुम भी इसको डिनाई नहीं कर सकते। बोले हाँ महाराज। अब तुमसे ऑप्शन कह रहा है, बोला महाराज, हमने कहा बताओ, बोले गुरुदेव यहां पे एक है यहां पे तीन है, तो हमने कहा एक और तीन है तो ये तुम भली भांति तरीके से जानते हो। अब मैं इसमें क्या करूंगा, यहां पे दो हटा दूंगा और चार हटा दूंगा।
अब एम एक और तीन है, है ना, एक और तीन है, तो एक और तीन में एम ए डी या एम ए एल, तो बोले सर एक पहले आएगा, तो ये भी नमस्ते हो गया और तुम्हारे पास पहला बिल्कुल सही जवाब हो गया। देखो जो लोग करके दिखा देते हैं उनका बहुत अच्छा है, लेकिन जो जीवन में पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अतुल अवस्थी है, है ना। तो इस वजह से मैं थोड़ा सबको लेके चलता हूं, तो ज्यादा छटपटाने की आवश्यकता नहीं है। महाराज ये हो गया, जो भी समस्या है हमको बताओ। अब बताओ 2 मई 2006 को सोमवार था, तो 31 जुलाई, तुमको एक इसकी तबाही ट्रिक बताता हूं। आज के बाद तुम्हारा यह समस्या खत्म हो जाएगा कि कहां से गिने, किसको लेके गिने, किसको छोड़ के गिने, तुम्हारी ये सारी समस्या खत्म कर दूंगा। पहले आराम से सोच लो फिर मुझे बताओ। अगर बात सही लगे ना तो समर्थन करना। 21 सेकंड में देता हूं, 21 सेकंड का बताओ ये क्वेश्चन है कि नहीं। अगर 2 मई ये है तो इकतीस इकतीस जुलाई क्या होगा? अब मेरी बात समझना, देखो ये बात हमेशा याद कर लो, आज के बाद कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो इस तारीख को इतना था तो बताओ इस तारीख को क्या होगा, इस तारीख को इतना था तो बताओ इस तारीख को कितना होगा, ठीक है। चलो जरा देखो, अगर उसने मई बोला है, याद रखना क्या बोला है, मई, मई के बाद क्या आएगा जून, जून के बाद क्या आएगा जुलाई। बोले हाँ महाराज ये आएगा। अब बात उचित लगे तो समर्थन करना, कोई अंधा सपोर्ट नहीं। इकतीस में मई में 31 दिन होता है, जून में 30 दिन होता है और जुलाई में तो 31 साफ साफ लिखा है। जहां जाना होता है उसे पूरा ले लेते हैं, ठीक है। लेकिन मई में आप 31 नहीं लेंगे, 31 में इस दो को घटा देंगे, ठीक है ना। तो ये दो को घटाओगे तो यहां पे आ जाएगा 29, ठीक है। और ये पूरा 30 लोगे और ये पूरा 31 लोगे। मतलब क्या है कि जब भी ऐसा क्वेश्चन तुमसे पूछा जाए, जब भी ऐसा क्वेश्चन तुमसे पूछा जाए कि इन तारीख को इतना था तो बताओ इस तारीख को क्या होगा, तो जहां जाना है उसे हम पूरा ले लेते हैं। और इसमें क्या करते हैं, मई अगर 31 की है तो ये दो इससे घटा लेते हैं तो ये 29 हो गया। तो जो मई है उसमें हमारे पास सिर्फ 29 दिन बचेंगे। जून हमें पूरा लेना है क्योंकि जून बीच में पड़ रहा है 30, और जहां जाना होता है 31 जुलाई, इसमें कोई छेड़खानी नहीं करते, जैसे लिखा है वैसे छाप देते हैं। अब सबसे बड़ी बात, इनको जोड़ने की भूल मत करना। इसमें से सब में 7 का मल्टीपल हटा दो, 28 हटाए एक बचा, इसमें से 28 हटाए तो यहां पे 2 बचा, इसमें से 28 हटाए तो 3 बचा, तो 3 2 5 1 6 हो गया। और अगर मैं सोमवार में 6 दिन जोड़ दूं तो मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, मेरे हिसाब से तो संडे आना चाहिए। क्या ख्याल है आपका? संडे बिल्कुल सही है, Sunday will be the right answer, Sunday बिल्कुल सही जवाब है। जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबा के लाइक एंड शेयर ठोक दो। और बार बार कह रहा हूं जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कर लेना, ताकि कल हम टाइम से मिल जाएं। जल्दी से इसका आंसर बताओ, आराम से जल्दी से सोच के बता दो इसका कैलकुलेशन क्या होगा। जितने लोग हो, अगर वेरिएशन वाला कैलकुलेशन मेरे पास मिलता है तो ही मेरे पास रुका करो कि सर हर तरीके का कैलकुलेशन हम आपके पास देख लेते हैं।
अच्छा एक बात बताओ, मतलब मेरी बात उचित लगे तो समर्थन करना, बोले महाराज क्या बात सही लगे तो समर्थन करना, अंधा सपोर्ट नहीं। बोले सर क्या, पंद्रह का अगर पांच में गुणा करूं, पंद्रह का छह में गुणा करूं, अट्ठारह का पांच में गुणा करूं, अट्ठारह का छह में गुणा करूं, उसी तरीके से इक्कीस का पांच में गुणा करूं, इक्कीस में छह का गुणा करूं तो एक सौ छब्बीस। क्या ये बात सही है? क्या एक सौ छब्बीस आना चाहिए? और ये जो कैलकुलेशन होते हैं, मतलब ये जो कैलकुलेशन होते हैं, ये क्या है, पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह पचे पचहत्तर, तो मतलब एक बार छह का मल्टीप्लाई है, एक बार पांच का मल्टीप्लाई है, पर्टिकुलर संख्या का एक बार पांच से मल्टीप्लाई है, एक बार छह से मल्टीप्लाई है। मैं आपसे बार बार कहता हूं कि जब हम सत्यनारायण भगवान की कथा अपने मोहल्ले में सुनते हैं, आज तक तुमने कभी सुना है कि सत्यनारायण भगवान की कथा सुनने पुरुष गए हों? हमेशा कभी भी तुम्हारे मोहल्ले कॉलोनी में सत्यनारायण भगवान की कथा हो रही होगी तो हमेशा महिलाएं जाती हैं। क्यों? क्योंकि सत्यनारायण भगवान की कथा कोई नहीं सुन सकता पूरी, उसको सुनने के लिए एकाग्रचित मन होना चाहिए। तुमको क्या लगता है जब मोहल्ले में होता है सत्यनारायण भगवान की कथा तो वहां महिलाएं सुनने जाती हैं क्या? ना, वो पहली बात तो दो अध्याय हो जाएगा तब पहुंचेंगी, और इसके बाद दीदी का बताई हमरे यहाँ जब सब्जी छौंकी जाता है तो हमरे यहाँ ये समस्या हो गई, ये हो गया, उधर तीन अध्याय और खत्म, बोलो सत्यनारायण भगवान की जय, और सब कथा हो गई। तो कथा पूजा पाठ सबके बस की बात नहीं होता सुनना। जैसे मैं क्लास कराता हूं, अब यहां हर पैटर्न का क्वेश्चन मैं कराता हूं, लेकिन सारे लोग कथा में बैठे हैं, लेकिन तुम सोचो सभी लाभान्वित हो रहे हैं, ऐसा नहीं है। पानी सबके लिए बरसता है। कुछ लोग अपना पांच सौ लीटर का ड्रम भर लेते हैं और कुछ कहते हैं दे कुछ बरसन है तो क्या बताई, है ना। तो ये थोड़ा सा फर्क पड़ता है। कभी भी देखना पुरुष कभी सत्यनारायण भगवान की कथा सुनने का न्योता नहीं मिलता पुरुषों को, ठीक है। तो इस वजह से थोड़ी समस्या होती है। अब जैसे मैं बता रहा हूं, आधे से ज्यादा लोगों की छाती फट जाती है, महाराज नहीं समझ में आ रहा है, पता नहीं कैसे होगा। तो दिक्कत उनकी नहीं है, बाद में रोएंगे कि सर समय से पहले। अब जैसे ये क्वेश्चन है, अगर तुम एक बार से टक से बता दो कि हाँ सर ये आंसर हो गया तो, तो तुम राजा हो। सोचो इसमें कुल कितना ट्रायंगल है, लगा लो दिमाग, इधर आओ। तुमको क्या लगता है, मैंने रोज जितने भी लोग पार्शियल मतलब पर्टिकुलर फिगर काउंटिंग पढ़ते हो, चैप्टर वाइज पढ़ते हो, उनसे मेरे बच्चों से अगर एक बार कंपटीशन करा दो, बच्चा ना उसको रट गया है ये सारी चीजें कि महाराज एक दो तीन चार हो गया तो चार का दो गुना कर दिया महाराज आठ हो गया। हम कहे वाह रे मेरे लाल लूट लिए तुम। बोले सर एक और दो वन प्लस टू <laughs> बराबर थ्री होता है। हमने कहा हाँ जानते तो हो। बोले महाराज अगर किसी को यह पता है तो आठ यहां है आठ यहां है। और हमने कल आपको एक, एक बात बताई थी कि जब भी कोई लाइन किन्हीं दो वर्गों को जोड़े, ये बात हमेशा याद रखना, जब भी कोई लाइन किन्हीं दो वर्गों को जोड़े उसके ऊपर दो लिख दिया करो, तो तुमको ये बार बार गिनने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अट्ठारह तो ऐसे हो गया, अट्ठारह ऐसे हो गया, तीन यहां पे है, तीन यहां पे है, बोले अट्ठारह और छह कितना हो गया, आठ छह चौदह यानी चौबीस हो गया, चौबीस हो गया, चौबीस के बाद ये हो गया पच्चीस, ये हो गया छब्बीस, ये हो गया सत्ताईस, ये हो गया अट्ठाईस। छोटे छोटा वाला, ये छोटा छोटा वाला, बाकी तो बड़ा बड़ा वाला गिन गया है, लेकिन ये छोटे छोटे वाले भी तो गिने जाएंगे। बोलो बात सही। तो अट्ठारह छह चौबीस हो गया, तीन और तीन ये छह ये हो गया, अट्ठारह छह चौबीस हो गया, चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस हो गया। बोलो बात सही है। अट्ठाईस के बाद, अट्ठाईस के बाद मैक्सिमम तीस ही है, वैसे आ तो बत्तीस रहा है, अट्ठाईस दो तीस ये हो गया और तीस दो बत्तीस, इनको मिला के वैसे तो बत्तीस हो रहा है, लेकिन अब तुम्हारे पास मैक्सिमम तीस है तो तीस बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मैक्सिमम तीस है तुम्हारे पास तो तीस सही हो रहा है। तो मैं बार बार कहता हूं कि मैं कथा सबको सुनाता हूं, अच्छी बातें सबको बताता हूं, लेकिन कितने लोग, पहले तुम प्रश्न देखो, प्रश्न की धार देखो, तुम पहले प्रश्न देखो और दिल खुश हो जाए तो जरा सोचो कि प्रश्न है क्या। आजकल ट्रेंड हो रहा है ये सब क्वेश्चन की, अब इस पैटर्न में क्वेश्चन पूछा जाता है, वो घिसा पिटे क्वेश्चन खत्म हो गए। पहले पढ़ के देखो, क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखो, पहले क्वेश्चन में मजा आए तब मेरा सपोर्ट करना कि मैं सही कह रहा हूं या गलत। एक परिवार में तीन पिता, तीन पुत्र, दो पौत्र और एक पड़पौत्र है, तो कम से कम कितने सदस्यों से यह परिवार बन सकता है? कितने, कम से कम कितने सदस्यों से यह परिवार बन सकता है? सोचो, अब जरा सोचो, पहले क्वेश्चन की धार देखो। पहले क्या होता था, एक लड़के की तरफ इशारा करते हुए उसकी मौसी ने कहा कि मेरे भाई के बुआ के भतीजे का लड़का है, तो बताओ उस लड़के का उसकी बुआ से क्या संबंध है। तो ये सब चीजें अब एक गंगा किनारे जा चुकी है। अब एग्जामिनर के दिमाग में फितूर सवार होता है, वो सोचता है चलो इस बार ऐसा पूछते। अब उसने पूछा कि तीन पिता, तीन पुत्र, दो पौत्र, एक पड़पौत्र, यानी great great grandson, great grandson. तो सबसे पहले तो एक, एक ये चाहिए हमें, फिर इसका एक पिता चाहिए, फिर इसका एक ग्रैंडफादर होना चाहिए, और फिर ये ग्रैंडफादर का पिता होना चाहिए, तो ये इसका पड़पौत्र होगा। इसे कहते हैं ग्रेट ग्रैंडसन, जीजीएस ये होगा, ग्रेट ग्रैंडसन होगा। यानी कम से कम एक दो तीन चार तो चाहिए ही चाहिए, चार तो चाहिए ही चाहिए इसको बनाने के लिए। बोले सर आप बहुत जल्दी जल्दी बताते हैं, धीरे धीरे बताइए, एक बार और बताइए, ऐसे हमको मजा नहीं आई। अच्छा हमने कहा सुनो, देखो उसने कहा पिता, तो देखो ये पिता है, है ना, ये दादा है उसके, बाबा जिसे आप लोग कहते हो दादा, या जिसे आप लोग बाबा नहीं कहते हो ग्रैंडफादर, और ये उनके बाबा के पापा है, बाबा के पिता है ये, है ना, ये बाबा के पिता है और ये तुम हो। तो पड़पौत्र तो इसी को कहते हैं ना, ये जो पड़पौत्र है वो तो ये, ये ही तभी तो पड़पौत्र होगा जब यहां पे कोई होगा। इन्हीं के लिए तो सोने की सीढ़ी बनवाई जाती है, जो इतना जनरेशन देख लिए तो फिर एक छोटी सी सोने की सीढ़ी उनके लिए बनवाई जाती है। तो ये याद रखना, यहां पे चौथा बिल्कुल, चार बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
चार मेंबर चाहिए। यार बता दो मजा आ रही है कि नहीं यार, देखो चुपके चुपके पढ़ते हो जो ना तो गुस्सा लगती है फिर। बताओ बात सही है। आगे चलते, इसका आंसर बताओ। एक व्यक्ति ने 12 मीटर खंभे की लकड़ी के लट्ठे को रोजाना एक मीटर काटता है तो 12 टुकड़े कितने दिन में कर देगा? उसके 12 टुकड़े कितने दिन में कर देगा? अब देखो 99.9% गलत जवाब दोगे, गलत जवाब दोगे। लगा लो दिमाग, अगर तुमको ऐसा लगे कि सर ने सही कहा है तो एक बार दिमाग लगा लो। एक व्यक्ति 12 मीटर लंबे लकड़ी के लट्ठे को रोजाना एक मीटर काटता है तो बताओ उसके 12 टुकड़े कितने दिन में कर देगा? उसके 12 टुकड़े कितने दिन में कर देगा? शाबाश, बोले 12 टुकड़े 12 दिन में करेगा। अरे सरकार, अरे सरकार, अब मेरी बात समझो, यह है लकड़ी का लट्ठा, तुम्हारे लिए पता है कितनी मेहनत करता हूं। देखो यह है लकड़ी का लट्ठा, हर दिन एक मीटर काटता है। आज एक मीटर काटा, धड़ाम से नीचे गिर गया, ठीक, फिर एक मीटर काटा, फिर ये धड़ाम से नीचे गिर गया, फिर एक मीटर, फिर एक मीटर, एक मीटर, एक मीटर, एक मीटर, ऐसे काटता गया, एक एक मीटर हर रोज काटता गया, हर रोज काटता गया। तो जब अगला काटेगा तो ये ये वाले के साथ साथ तो ये भी गिर जाएगा ना। जब यहां पे कुल्हाड़ी मारेगा तो ये तो कटेगा ही कटेगा, ये वाला लास्ट वाला अपने आप कट जाएगा। तो कितनी बार काटा? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह दिन में काट डालेगा, ग्यारह दिन में काट डालेगा। बोलो बात सही है? बताओ समझ में आया कि नहीं आया? बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। आया ना समझ में? तो कभी भी ऐसे क्वेश्चन कुछ इंटरेस्ट है, अब इसको किस चैप्टर के अंतर्गत पढ़ाऊं मैं, बताओ कौन से चैप्टर में ये क्वेश्चन मैं पढ़ाऊं? लेकिन कम से कम सुनो तो सरकार, कान में आवाज तो जाए। तो यानी अगर 12 मीटर लकड़ी के लट्ठे को हर दिन एक मीटर काटेगा तो 11 दिन में 12 टुकड़े कर डालेगा। बोलो बात सही है? चलो ये बताओ, 30 20 12 6 है ना, करने वाले को 500 रुपए मानसिक रूप से नगद पुरस्कार है। अगर तुम लोग इसे कर लिए तो मैं देखता हूं कितने लोग इसको पा पाते हो। और बेटा जी इस तरीके के क्वेश्चन बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होते हैं, बहुत मजेदार क्वेश्चन है। पहले एक बार ट्राई करो, 15 सेकंड दे रहा हूं क्योंकि आसान नहीं, चरम पर आसान है, आराम से कर लोगे। अब मेरी बात समझ रहा है। अच्छा एग्जामिनर का दिमाग रखो, हमको लगता है ना ये लोग इस तरीके का क्वेश्चन बनाते हैं, इसे बीवी से झगड़ा वगड़ा करके आते हैं, मतलब एकदम खुन्नसिया जाते हैं, फिर कहते हैं चलो अब तो मैं ऐसा क्वेश्चन बनाऊंगा। क्योंकि क्वेश्चन देखो बनाया क्या है, दिमाग देखो उन्होंने क्या किया, मतलब जो भी इस, जिसने भी ये क्वेश्चन डिजाइन किया उसने क्या किया, एक छह लिया और एक पांच लिया, छह का पांच में गुणा कर दिया तो छह पंचे तीस हो गया। बोले ठीक है महाराज, अब इससे एक कम किया इससे एक कम किया, एक कम किया तो यहां पे पांच आया, और फिर इससे एक कम किया तो यहां पे चार आया, और इनका आपस में गुणा कर दिया तो महाराज बीस हो गया। बोले सर और धीमे धीमे बताइए, जल्दी जल्दी नहीं बताइए। अच्छा ठीक है, और धीरे धीरे बताता हूं। फिर इसका उसने एक कम किया महाराज यहां पे चार कर दिया, फिर यहां पे इसका एक कम किया यहां पे तीन कर दिया, बोले महाराज बारह हो गया। बोलो बात सही है। फिर इसका एक कम किया तीन, इसका एक कम किया दो तो छह हो गया, इसका एक कम किया दो, इसका एक कम किया एक, यानी दो एक कम दो हो गया। मिलके कहिए, बोलिए सच्चे दरबार की। मैं तो नहीं कहता ना कि जैसे मैं कहूं ऐसे ही रट डालो, लेकिन महाराज ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये बताओ इस तरीके के क्वेश्चन मजा आ रही है कि नहीं? और मजा इस तरीके, देखो मैं ये कहता हूं ना कि ये नए नए टाइप के जो सीरीज के क्वेश्चंस आते हैं, कम से कम इनको देखते रहो। नहीं समझ में आता, नहीं कर पाते, कोई बात नहीं, लेकिन देखो तो। लेकिन अगर जिनको देखना भी गुनाह लगता है तो बेटा जी याद रखना, विनाश काले विपरीत बुद्धि। अब जरा ये क्वेश्चन देखो, मतलब जान डाल देगा तुम में ये सवाल। बार्किंग डॉग सेल्डम बाइट, बरसने वाले गरजते नहीं। यहां कुत्ते की बात हो रहा है, हिंदी में कुत्ते का तो जिक्र ही नहीं है। ये सब क्या है, मुहावरे या लोकोक्तियां हैं। जो बादल बरसते हैं वो गरजते नहीं। ऐसे मैंने एक बार अपनी बहन को कह दिया था, भाई वो बरसी भी और गरजी भी। तो ये पहले ऐसे बोला जाता था, एक लोकोक्ति कही जाती थी, है ना, कि बार्किंग डॉग सेल्डम बाइट, जो कुत्ते भौंकते हैं वो कभी काटते नहीं। तो अब वो चीजें उसी का एक हिंदी में बोल देता है, गर, बरज, गरजने वाले बरसते नहीं और जो कुत्ते भौंकते हैं वो कभी काटते नहीं है। अच्छा महाराज, बोला कुत्ता हमेशा भौंकता है, ये तो कोई बात ना हुई, कुछ कुत्ते काटते हैं। यार देखो तुम लोग यही गलत करते हो, मैं तुम्हारे सामने ये खुला छोड़ देता हूं, कम से कम इसे देख लो, ऐसा ना किया करो यार। कुत्ता हमेशा भौंकता है, और अगर मैं कहूं कि मुझे दोनों सही है तो डॉग्स ऑलवेज बार्क, ये हमेशा भौंकने का मतलब रेगुलर नहीं कि भौंक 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 रहा है, मतलब इंसान बोलते हैं, इंसान प्रायः बोलते हैं, तो इंसान मतलब बोल सकते हैं, वो बोलना है। B C B C B C B C, और कुछ कुत्ते काटते हैं। तो देखो यार, जब इस तरीके का क्वेश्चन बोलता है बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट, है ना, और बरसने वाले गरजते नहीं, तो ऐसे क्वेश्चन में तुम ये नहीं कह सकते कि डॉग्स ऑलवेज बाइट, इस तरीके की बयान नहीं होते हैं। सम डॉग्स आर बाइट बोला, कुछ कुत्ते काटते हैं, तो स्वाभाविक सी बात है कि जो बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट यानी सारे कुत्ते काटते हैं, इस बारे में हम चर्चा नहीं कर सकते, इसलिए ये ओनली सेकंड ही आएगा, जो कि बिल्कुल सही है। और एक बार नहीं कई बार पूछा भी गया है, ये कई बार पूछा भी गया है। और जल्दी से मेरे को तीन हजार लाइक दिखा दो यार, जल्दी से, मतलब अंगूठे वाला बटन दबा दो अगर आज सेशन में मजा आ रही है तो, आज मजा आ रही है तो।
अच्छा तुम्हारे मुंह बनाने से हम सही कर दें क्या? कंप्यूटर जी तो चौथा कह रहे हैं, ये तो तुम्हारे ब्रह्मांड फट जाएगा। तो दूसरा बिल्कुल सही होगा ना, कंप्यूटर जी सही है ना तुम सही हो। तुम लोग सोचते हो मुंह बना दोगे तो मैं कह दूंगा नहीं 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 नहीं, नहीं सही है। इसका आंसर बताओ कितने ट्रायंगल है? अच्छा इसकी ट्रिक कितनों को याद है, है ना? कितनों को ये ट्रिक याद है? जल्दी से बताओ कितनों को ये ट्रिक याद है जो मैंने बताया था? इसमें कितने ट्रायंगल हैं बताओ? ये मैंने बताया है, कितनों को याद है? एक बार बस ये बता दो कि हां सर हमें याद है, और जिनको नहीं याद है उनको मैं बता दूंगा। जल्दी से सोचो, जल्दी जल्दी जल्दी, बस। हाँ बिल्कुल सही है, 27 बिल्कुल सही है। मैंने बोला था कि कभी ऐसा आ जाए 1 2 3 कर दो, यहां पे 1 2 3 कर दो, यहां 2 3 4 कर दो, यहां पे 3 4 5 कर दो। जिसको होगा वीडियो एक बार देख लेना, एक बार नहीं हजारों बार ये मैंने समझाया है, ठीक है ना, हजारों बार ये क्वेश्चन समझाया है कि कम से कम इस तरीके से देख लेना, एक बार वीडियो थोड़ा सा पीछे करके देख लेना, आसान है। 1 2 3 4 5, एक कितनी बार आया है? एक बार, तो गुणे एक कर दिया। दो कितनी बार आया है? दो बार, तो गुणे दो कर दिया। तीन कितनी बार आया है? तीन बार आया है, ये देखो तीन बार आया है। चार कितनी बार आया है? दो बार आया है। चार कितनी बार आया है? दो। पांच कितनी बार आया है? एक बार आया है, तो एक एक कम एक, दो दूना चार, तीन त्रोका नौ, चार दूना आठ और पांच एक कम पांच, है ना, नौ एक दस, आठ चार बारह और पांच सत्रह, यानी हो गया कितना? दस सत्ताईस। चलो इसका आंसर बताओ। एक रुमाल का कोना काट दिया जाता है तो रुमाल में कितने कोने बचते हैं? A corner of napkin is cut, then how many corners of that napkin are left? एक रुमाल का अगर चार कोना है जिसमें से एक कोना काट दिया गया तो कुल कितने कोने बचते हैं? जूही, आशुतोष, मुकेश, नेहा, आलोक, संतोष, धीरज। पहली बात तो जो लोग आंसर कर रहे हैं, जितने लोग मुझे लाइव देख रहे हैं, मैं हमेशा बोलता हूं कि जो लोग टाइप कर सकते हैं, जो नहीं टाइप कर सकते या किसी अलग व्यवस्था में बैठे हैं जहां टाइप नहीं कर सकते, सिर्फ सुन सकते हैं, उनकी मैं बात नहीं करता। लेकिन जो टाइप कर सकते हैं और मक्कारी कर रहे हैं, याद रखना कि तुम मेरे साथ नहीं अपने साथ धोखा कर रहे हो। मैंने कहा गलत सलत जितना ब्लंडर जवाब देना हो दो, लेकिन कमेंट बॉक्स में जवाब दो। मैं बार बार कहता हूं, है ना। जब इसीलिए जब कहीं जागरण या कहीं पे कुछ भी सुनने जाते हो ना, लोग कहते हैं बोलो दुर्गा मैया की, और जब जय नहीं बोलते हो तो लोग बोलते हैं जो ना बोले जय ओके लोटिया गए। तो कम से कम ऐसे लोग इसीलिए बोलते हैं कम से कम मुंह खोला करो, लिखा करो, गलत सलत ब्लंडर जो बोलना है बोलो, लेकिन कम से कम आंसर तो किया करो सरकार। अब बताओ लोग चार ही बोल रहे हैं, लोग तीन बोल रहे हैं, मतलब जवाब कुछ भी आ रहा लेकिन आ रहा है ना। मैं आपसे बोलता हूं एक रुमाल है, ऐसे ऐसे एक रुमाल है, ऐसे ऐसे रुमाल है, और उसका अगर एक कोना तुमने ऐसे काट दिया तो बताओ अब एक कोना ये बचा, एक कोना ये बचा, एक कोना ये, अब एक कोना ये, एक कोना ये, यानी एक दो तीन चार पांच कोने हो जाएंगे उसके।
लेकिन कम से कम मुंह तो खोलो सरकार, कम से कम मुंह से बोलो तो कि हां सर इसका ये होगा। टेलीफोन के डायल के सभी अंकों का गुणनफल होता है, ये मैंने भी आपको बताया था। और ये चीजें एक लौता क्वेश्चन है, इसकी तरह के क्वेश्चन नहीं आते, टेलीफोन डायल का क्वेश्चन रिपीट हो जाता है। तो कम से कम ये जानते रहो कि टेलीफोन के डायल के जो अंकों का जो गुणनफल है वो कितना होता है। शाबाश, जितने लोगों का ये जवाब आ रहा है बहुत ही शानदार। इसीलिए मैं कहता हूं कि तुम लोग बहुत तेज आगे बढ़ोगे। शाबाश, बहुत ही बढ़िया। दूसरा बिल्कुल सही जवाब होगा, शाबाश, बहुत बढ़िया। यही कैलकुलेशन चाहिए मेरे भाई, और कहीं अलग से थोड़ी ना कोई कैलकुलेशन होता है, यही कैलकुलेशन चाहिए। जल्दी से लाइक वाला, जल्दी से सब्सक्राइब वाला भी बटन दबा दो ताकि कम से कम कल हम लोग टाइम से मिल जाएं। जल्दी से सब्सक्राइब वाला बटन दबा दो, फिर मुझे बताओ। नहीं नहीं नहीं, नहीं जीरो सबका गलत है। हाँ, प्रियंका क्यूरी का दो आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। मुकुंद मुकुंद का दो आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। राकेश का दो आ रहा है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बढ़िया बढ़िया। नवनीश नीतीश का दो आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। दूसरा बिल्कुल सही है, शाबाश, बहुत बढ़िया। दूसरा वेल डन, वेल डन, दूसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। जोरदार तालियां होनी चाहिए। चलो आगे चले। हाँ, second will be the right answer. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार बेटा, बहुत ही शानदार। ठीक है, चलो। और जितने लोगों का दो, दूसरा दूसरा दूसरा, इसीलिए कहता हूं कि ये सब बहुत अच्छे लोग हैं जिनका दूसरा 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 आ रहा है। शाबाश मेरे भाई, शाबाश। जो लोग चैट करते हैं भैया उनके लिए धन्यवाद। अब एक बात बताओ, कहां से दूसरा आ जाएगा सरकार? ये टेलीफोन में डायल लिस्ट में ये जीरो देख रहे हो कि नहीं, ये जीरो देख रहे हो कि नहीं? इसका किसी भी संख्या से गुणा करोगे जीरो आएगा, तो कहां से दूसरा आ जाएगा? क्यों मेरे पे भरोसा कर लेते हो यार, फिर दिक्कत हो जाता है। क्यों मेरे ऊपर भरोसा कर लेते हो? जैसे मैंने बोला दूसरा, हाँ सर दूसरा दूसरा दूसरा, इसीलिए कहता हूं कमेंट किया करो, मजा आता है। तुम लोग होता है ना कि चैट बॉक्स में अगर कर सकते हो तो गलत सलत करो ना। मैं कभी बेइज्जत करता हूं क्या कि नहीं तुमने बिल्कुल गलत जवाब दिया? मजा आता है यार, सब लोग कमेंट करते हैं तो। घनघोर गलत है बेटा, दूसरा कभी जिंदगी में नहीं होगा। ये जीरो है, सात का जीरो में किए, जीरो, एक का जीरो में, चार का जीरो में, पांच का जीरो में, किसी का भी जीरो में, तो टेलीफोन के डायल में किसी भी अंकों का गुणा करोगे तो जीरो आएगा। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। मेरी बात तो सुना करो सरकार, कम से कम जितने लोग आंसर करते, पहली बात तो जिन्होंने आंसर किया लव you all मेरे दोस्त, लव you all, मजा आ गया मेरे भाई, मजा आ गया भगवान कसम। और ऐसे मिलके करेंगे ना मजा आएगा मेरे दोस्त। जल्दी से सोचो, यदि एक रुपए में एक मीटर लंबा एक मीटर चौड़ा रुमाल आता है तो आधा मीटर लंबा आधा मीटर चौड़ा रुमाल कितने का आएगा? इसे कहते हैं सीने में जलन मन में तूफान सा क्यों है। आंसर हिम्मत है, आंसर करके दिखाओ, मजा आ जाए तो मेरे को बताना। एक मीटर, एक रुपए में एक मीटर लंबा एक मीटर चौड़ा तो बताओ ए, आता है, तो बताओ आधा मीटर लंबा आधा मीटर चौड़ा कपड़ा कितने में आएगा? मैथ वालों तुम लोगों के लिए ये तो मैं बोल देता हूं, और जितने लोग आंसर करते हो इस समय, जो जो लोग कमेंट बॉक्स में जैसे रोहित कर रहा आंसर बहुत ही अच्छा लग रहा है, लेकिन लाइक तुम लोग नहीं करते हो, बहुत पाप लगेगा यार। मेरी मेहनत को ना तुम लोग एकदम जाया कर देते हो। और जबकि हर्रा लागे ना फिटकरी, रंग चोखा ही चोखा। बस करना, अगर मान लो ऐसे मोबाइल देख रहे हो ना, जैसे मोबाइल है तुम लोग ऐसे करके देख रहे होते हो, है ना, इसको ये ऐसे कर दो और यहां पे लाइक का बटन आएगा, ऐसे दबा दो और हम भी खुश, हमें भी लगेगा कि चलो यार बड़ा मजा आया कि कम से कम तुम लोगों ने मेरी मेहनत को इज्जत दी। यार जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबा के पहले जल्दी से लाइक करो यार, मेरे को 4000 लाइक नहीं दिखा तो मेरा दुर्भाग्य है जीवन का। अब जरा एक बात बताओ, ये चीजें तुम्हारे नसों में अगर मैं डाल दूं, एक बात बताओ, एक रुमाल था ये, बोले महाराज बिल्कुल सही बात है, एक मीटर लंबा है <coughs> एक मीटर चौड़ा है, तो एक रुपए का, तो एक गुणे एक बराबर एक आया। बोले हां गुरुदेव। हमने कहा फिर तुमने दिमाग लगा दिया। उसने कहा आधा मीटर, फिर यहां भी आधा मीटर, तो भुज, अब इसको हम क्या करेंगे, भुज ये करोगे ना 0.5 मल्टीप्लाई बाय 0.5, आंसर कितना आएगा? अभी बताओ मजा आ रहा है कि नहीं? अभी ये बताओ कि 3000 प्लस लाइक होना चाहिए कि नहीं ऐसे क्वेश्चन में। अब मैं आगे तुम्हारे सभी तभी आऊंगा जब मेरा कम से कम 3000 प्लस लाइक हो जाएगा यार, ऐसे मजा नहीं आएगा। पहले पहले जल्दी से लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो। बताओ पचाम पच्चीस पच्चीस पैसा आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? मेरे ऊपर मत माना करो, बात मेरी उचित लगा करे तो समर्थन किया करो, अंधा सपोर्ट नहीं मांगता कि Atul sir Atul sir Atul sir. बात तुम्हें लगे कि नहीं सर ऐसे क्वेश्चन मिलके सॉल्व करेंगे कि भाई एक मीटर लंबा एक मीटर चौड़ा, एक गुणे एक बराबर एक हो गया, जीरो दशमलव पांच जीरो दशमलव पांच मीटर है तो जीरो दशमलव दो पांच हो गया। बोलो, बोलते नहीं रे बाबा, बोलो। 25 है ना, शाबाश शाबाश। अभी भी लाइक कम है, मैं बार बार बोल रहा हूं 3500 लाइक हो जाना चाहिए यार, जितने लोग हो। ये बता दो, ये तो छुट्टा छुट्टा, इसको सूखा सूखा गिनो, मैं दोस्ती की कसम कह रहा हूं तो मजा आएगा। इसको पहले सूखा सूखा गिनो, सूखा सूखा मतलब बिना छटपटा, एकदम सूखा सूखा आंसर आएगा, मतलब जरा सा भी छटपटाना नहीं, कोई छीछा लेदर नहीं है ऐसे क्वेश्चन में, एक दो तो हिडन है बस, वो खोज लो काम हो जाएगा। इधर आओ देखो, हम बताएं, सुनो तो इधर आओ देखो, जैसे कभी कभी होता है महाराज हमको ये समझ में नहीं आया, क्यों? क्योंकि तुम्हारे कर्म बुरे थे। अरे बोले सर कैसे, मेरी बात सोचो, देखो इसमें 8 लिखूंगा तो ये तो नहीं कहोगे कि हमें रूल नहीं पता है, छोटे छोटे ट्रायंगल का 2 गुना 1 2 3 4, 4 गुना 8। बोले ठीक महाराज। इसमें तो नहीं बोलोगे कि अतुल सर ने गलत पढ़ाया है, बोले हाँ महाराज। इसको कहते हैं सूखा सूखा, विदाउट एनी छीछा लेदर, इसको क्या कहते हैं, ऐसे सूखा सूखा, 8 प्लस 8, मतलब कोई छटपटाहट नहीं है, ठीक है, 8 प्लस 8, कोई छीछा लेदर, 16।
फिर ये वाला सत्रह हो गया भाई, क्योंकि ये तो सोलह हो गया ना, ये सोलह हो गया, आठ आठ सोलह, सत्रह, ये वाला अट्ठारह, ये वाला उन्नीस, ये वाला बीस, ठीक है ना, बीस हो गया। रुक जाओ, वहां नहीं जाओ अभी, रुक जाओ, तुम लप से वहां पहुंच के मुंह बना के रुक जाओ दो मिनट, इधर आओ पहले, इधर आओ, भागे चले जा रहे हो जैसे फ्री में न्योता पाए हो। देखो फिर बीस के बाद रुक जाओ, पहले यहां का खत्म कर ले, चल रहे हैं वहां पे, जैसे बफर सिस्टम में नहीं होता, ये वाला पूरा खा नहीं पाए, झम से वहां पहुंच गए, भैया ये दे दीजिए, पहले इसको खा लिया जाए। बीस है, बीस के बाद ये कितना हो गया, इक्कीस हो गया, ये इक्कीस है, इक्कीस हो गया। अभी रुको रुको, फिर भागने लगे, रुको तो इक्कीस, इक्कीस के बाद ये कौन गिनेगा, ये वाला इक्कीस के बाद ये भी तो बन रहा है, बोले हाँ महाराज ये भी बन रहा है, बाईस है, बाईस है, बोलो हाँ महाराज बाईस है, अब चलो। बोले नहीं अभी भी हम नहीं जाएंगे। हमने कहा अरे यार तुम तो हमारे भी गुरु निकले। बोले और नहीं तो क्या, बाईस के बाद इसको कौन गिनेगा? अरे हमने कहा सॉरी यार भूल गए थे। बोले अपना भूल जाते हैं तो सॉरी, हम लोग भूल जाएं तो हम लोगों को तो चलो ठीक है, इसको हम कर लिए, ये तेईस हो गया, चलो ठीक है महाराज तेईस हो गया, और देख लो, और देख लो, तेईस हो गया, तेईस हो गया, बोले हाँ सर तेईस हो गया। तेईस के बाद ये भी तो बन रहा है, तेईस के बाद ये भी तो बन रहा है, ये वाला, ये वाला तेईस के बाद चौबीस, बोले हाँ सर चौबीस, अब चलें चौबीस हो रहा है, चलें चौबीस हो रहा है। चौबीस के बाद, चौबीस के बाद अगर हम बात करें, ये देखो पच्चीस, ये देखो छब्बीस, अरे तुम मोर देन सत्ताईस के पीछे क्यों पड़े हो यार, छब्बीस, फिर ये क्या हो गया सत्ताईस, ये क्या हो गया अट्ठाईस, अट्ठाईस के बाद ये क्या हो गया उनतीस, ये क्या हो गया उनतीस। कम से कम सारे ट्रायंगल गिनना सीख लो चाचा, हमारी बाईं आंख थोड़ी ना फड़क रही है कि हम हमको बहुत देसी घी खाएं कि नहीं, हाँ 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 यही होना चाहिए। कम से कम यहां पे इतना समझ तो ले, ट्वेंटी नाइन ट्रायंगल है, सूखा सूखा गिन लिया तो जो छुपा हुआ है उसको गिनने में दिक्कत नहीं होती। मोर देन सत्ताईस तो बिल्कुल सही है। ग्यारह बजकर तीस मिनट में घड़े की सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा? आओ मोहल्ले में। हाँ, नेहा कुमारी कह रही सत्ताईस है। मुंह भी भगवान वैसा बना देगा ना तो ब्याहे में दो चार लाख रुपए बढ़ जाएगा बेटा, मैं बार बार कह रहा हूं। जो तुम लोग ऐसे तिरछा मिर्छा मुंह बनाते हो ना, ऐसे ऐसे पता नहीं कैसे कैसे मुंह बनाते हो, और सपोज करो तुम लोगों ने ऐसा मुंह बनाया, दया सर ये कैसा क्वेश्चन, भगवान ने कहा स्टॉप, और तुम्हारा मुंह ऐसे हो गया, तो अब जिंदगी भर तुम्हारा मुंह ऐसे रहेगा। तो सोचो घर वाले कहेंगे नहीं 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 लड़की का मुंह टेढ़ा है, नहीं नहीं लड़के का मुंह तो महारथी है, लड़की, अब तो फिर तुम्हारा आगे विवाह में दिक्कत हो जाएगी। तो मुंह मत बनाया करो, तो स्माइली सही बनाते हो लेकिन अंदर भाव वही रहता है ना, और कहीं ईश्वर ने देखा कह दिया स्टॉप, तो फिर काम खत्म हो जाएगा तुम्हारा। देखो इसका फॉर्मूला होता है थीटा बराबर thirty H minus eleven M by two, Thirty H minus eleven M by two, ठीक। ये क्या है, आवर है, ये क्या है, मिनट है। तो यहाँ पे थर्टी कर दिया, मल्टीप्लाई बाई इलेवन कर दिया, minus eleven multiply by thirty कर दिया, यहाँ पे बटा दो कर दिया, पंद्रह हो गया, ठीक है। और बाकी कैलकुलेशन तो भगवान की दया से कोई दिक्कत ही नहीं है, भगवान की दया से बाकी कैलकुलेशन में कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ पैंसठ, हाँ बिल्कुल सही है, एक सौ पैंसठ बिल्कुल सही है, बोलो बात सही है। इसीलिए कहते हैं हंसते खिलखिलाते रहा करो तुम लोगों। अब जल्दी से ये बताओ, ट्रायंगल एंगल नहीं बताना है, गदाधारी भीम ट्रायंगल नहीं बताना है, ऐसे देखे अरे ट्रायंगल बताना है, हो गया हो गया, पहले पढ़ तो लो क्या बताना है, फिर हमसे बात करना, फिर हम तुम्हारा मुंह देखने आएंगे कि कैसा बना है, पहले पढ़ लो क्या करना है। अभी भी तुम लोगों का लाइक शेयर नहीं है, ये बहुत गलत बात है। जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ, अगर मजा आ रहा है, आज इंजॉय कर रहे हो तो उस आनंद की कसम है कि अभी होना चाहिए। बोलते हैं ना भोलेनाथ की जय, इस आज के आनंद की जय, तो जल्दी से अगर आनंद आ रहा है तो जल्दी से बताओ आंसर क्या होगा। कलर रिपीट नहीं होना चाहिए, कलर रिपीट नहीं होना चाहिए मतलब जैसे सपोज करो मैंने यहां पे कर दिया लाल, बोले हां सर ये लाल कलर हो गया, बोले सर ठीक है। लाल के बाद मैंने यहां पे कर दिया हरा, यहां पे कर दिया हरा, बोलो बात सही है, हरा। हरा के बाद अगर मैंने यहां पे कर दिया नीला, हरा के बाद यहां पे कर दिया नीला, अब जरा देखो कहां रिपीट हो रहा है। अब नीला अगर मैंने यहां कर दिया तो नीला तो रिपीट हुआ नहीं, कि नीला रिपीट हुआ नहीं हुआ। अब नीले के बाद अगर मैंने यहां पे, अब देखो नीला यहां पे, नीला यहां पे हो गया। अब हरा करना है तो हरा कहां पे करेंगे, हरा यहां पे कर देंगे, हरा यहां पे कर देंगे। फिर अगर लाल करना है तो लाल हम यहां पे कर देंगे, लाल यहां पे कर देंगे, बोलो बात सही है, ठीक है, लाल यहां पे कर देंगे। लाल यहां पे करने के बाद अगर नीला करना है तो नीला इस पे कर देंगे, और फिर जहां रिपीट होने की गुंजाइश है वहां लाल कर देंगे, और जहां पे लाल हो रहा है फिर उसके आगे क्या कर देंगे, हरा कर देंगे, जो कि ये हो जाएगा। अब मैं तुमसे बोलता हूं क्या ये बात सही है, मिनिमम कितने कलर होने चाहिए, मिनिमम कितने कलर होने चाहिए, तीन। मिनिमम कितने कलर होने चाहिए, तीन। शाबाश, बहुत ही शानदार। कितने कलर होने चाहिए, तीन, है ना। कितने कलर होंगे, तीन। क्या होंगे, बिल्कुल सही जवाब होंगे, है ना। और जो कि बिल्कुल गलत है, सिर्फ दो कलर में काम हो जाएगा। मैं अगर मैं आपसे बार बार कहता हूं कुछ अपना भी दिमाग लगाया करो, कहां से तुमको नीले की जरूरत पड़ गई हमको ये बताओ, तो सिर्फ दो कलर चाहिए। अब फिर कहोगे अच्छा हाँ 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 हाँ, दिमाग लगाया करो। लाल अगर यहां पे लिखा मैंने तो कहां से तुमको, कहां पे रिपीट हुआ कलर, कहां रिपीट हुआ, और लाल यहां पे भी लिख दिया तो कहां रिपीट हुआ कलर, मेरे को बताओ लाल कहां रिपीट हुआ। जहां रिपीट होना है वहां हरा कर दूंगा, जहां रिपीट होना है वहां हरा कर दूंगा, बोलो बात सही है। और जहां नहीं रिपीट होना वहां लाल कर दूंगा। कहां रिपीट हुआ कलर जरा मेरे को बताओ तो, कहां रिपीट हुआ कलर मुझे बताओ तो, दो में काम निकल गया कि नहीं निकल गया? नहीं सर तीन, नहीं सर तीन। मैं बार बार कहता हूं सावधानी हटी और सब्जी पूड़ी बटी, सोच के तो जवाब दिया करो। मैंने तीन कह दिया, हां तीन है, तुम्हारा दिमाग कुछ नहीं कहता। मैं यहां पे सॉल्व किया तीन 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 लगाना शुरू कर दिए। और करो मेरे ऊपर भरोसा, अपना दिमाग नहीं लगाओगे इसी तरीके से बेइज्जत करता रहूंगा। दुनिया तुम्हारा कमेंट देख रही है, दुनिया समझ रही है कि बताओ इस लड़के में इतनी बुद्धि नहीं है, सर ने जो बोल दिया तो बोल दिया। मच्छिका स्थाने मच्छिका। एक पुरुष का परिचय देते हुए महिला ने कहा, जल्दी से आंसर बताओ। महिला जब कहे तो बहुत होशियार रहा करो, ये कभी सीधा मुंह कुछ नहीं कहेगी, जब कहेगी कुछ तिरछा कहेगी। बहुत ध्यान से सुनना क्योंकि महिला कुछ कह रही है, ध्यान से सुनो। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं है, ये बहुत गलत बात है। अब मेरी बात सुनो, महिला क्या कह रही है। एक पुरुष का परिचय कराते हुए महिला ने कहा, क्या कहा, इसकी पत्नी, किसकी पत्नी, इसकी पत्नी, है ना। ये जब इस तरीके से बात होता है ना, एक पुरुष का परिचय कराते हुए महिला ने कहा, महिला कह रही है कि ये जो मासूम आदमी है, ये भाई ये इसकी पत्नी है तो ये बेचारा मासूम होगा, इसकी पत्नी इसके बगल आएगी जो ऐसे दांत दिखा रही होगी, ये इसकी पत्नी है, ठीक। इसकी पत्नी मेरी मां की इकलौती पुत्री है। अरे बाप रे बाप, महिला कह रही है कि इसकी जो पत्नी है वो मेरी मम्मी की इकलौती बिटिया है, इनकी मम्मी इकलौती बिटिया है। मतलब आज महिला क्या है, शैतानी मूड में है, अपने के ही बारे में बता रही है, वाइफ ही होगी उसकी, without information fighting every time, जो बिना सूचना झगड़ा करती रहे वही होगी, यानी वो अपने ही बारे में चर्चा कर रही है। बताओ बात सही है कि नहीं? इस आदमी की पत्नी मेरी मां की इकलौती बिटिया है, तो उसकी मां की इकलौती बिटिया यानी वो खुद है। इसका आंसर बताओ बेटा जी। इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन है, मैं बार बार कह रहा हूं, इसका कैलकुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, सोच के जवाब देना। पंद्रह सेकंड चलाया है तुम्हारा, जल्दी से सोच के जवाब दो। देखो जब भी ऐसा कैलकुलेशन आता है, मेरी बात हमेशा सुनना, पूछे महाराज क्या, जब भी ऐसा कैलकुलेशन आता है सोलह पांच चार है, बोले हाँ महाराज क्या करें, हमने कहा देखो भैया पहले ध्यान से सुनो, ये सोलह है, बोले हाँ सर ये सोलह है, ठीक है, इस सोलह में चार को घटा दो, सोलह माइनस चार कर दो, तो हमारे पास बारह मिला, ठीक है, मैंने इन दोनों को आपस में माइनस कर दिया, ठीक है, और ये जो साहब हैं, इन साहब का, ये जो साहब हैं इनका गुणा कर दिया, और जिनको टेबल याद है वो मेरी भावना आधे में ही समझ गए होंगे कि बारह पंचे साठ होता है, और जिनको टेबल नहीं याद है वो पांच दूना दस, पांच एक कम पांच एक छह करके भी कर सकते हैं।
और इसी तरीके से सत्रह में पांच घटाओगे तो बारह आएगा, बारह तीन छत्तीस हो गया। चौदह में पांच घटाओगे नौ आएगा और नौ छह का चौवन होता है। B will be the right answer, B बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऐसा कैलकुलेशन हो रहा है। इसमें बताओ कितने त्रिभुज हैं? तुम हो, मैदान है, दौड़ा लो, समझ में आ जाए तो बता दो। अभी भी लाइक नहीं है, आंसर देने वालों की संख्या घट गई है, तो हम ये मान सकते हैं कि सर आपके मतलब, इसीलिए मैं कहता हूं सुबह की क्लास में कह रहा था ना, अच्छी जगह कोई टिक पाता है? कभी पढ़ने बैठो देखो इतनी नींद आएगी, इतनी नींद आएगी जैसे दुनिया की सारी नींद इसी समय आ रही, और रील देखने लगो तो कब दो घंटा हो जाता है पता भी नहीं चलता। कभी पूजा पाठ में बैठो तो पीठ में दर्द, पैर में दर्द, यहां दर्द, वहां दर्द होता है। और कहीं पे भी असांस्कृतिक बातों का चर्चा हो रहा हो, एकदम असांस्कृतिक बातें चल रही हो, बहुत मजा आती है। अभी बताओ, फिर बताओ क्या हुआ, सही बताओ, और ये सही बताओ, ऐसा बोली मेरे बारे में, तो इसमें चाहे तीन चार घंटा निकल जाए कोई दिक्कत नहीं। तो ये बात स्वीकार करो कि तुम्हारे अंदर दो आत्मा होती है, और अगर एक आत्मा दूसरे पर हावी हो गई तो तुमको बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता। अच्छी जगह तुम्हारा मन नहीं लगता तो इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, कोई है तुम्हारे अंदर जो तुम्हें अच्छी जगह रुकने से रोकता है। ऐसा नहीं क्लास छोड़ के तुम सीधे कुछ ऐसा काम करने जा रहे हो जो जीवन का बहुत अमूल्य काम है, करोगे तफरी ही मेरी क्लास छोड़ के, तो बाकी तुम कुछ भी करो मेरे से लेना देना नहीं है, लेकिन यह याद रखना तुम्हारे अंदर की जरूर कोई एक ऐसी आत्मा है जो तुमको अच्छा काम करने से हमेशा रोकती है। अब जैसे ये सारी चीजें, ये मानव जीवन में सिर्फ एक बार पढ़ा जाता है, इस पूरे मानव योनि में ये सिर्फ एक बार पढ़ा जाएगा, दोबारा इसको पढ़ना ही नहीं है। लेकिन अगर आज भी सुनने से किसी ने इसे रोक दिया तो तुमको बर्बाद होने से भी कोई नहीं रोक सकता। मेरी बात भी मान लेना। क्यों? क्योंकि इसमें गिनना क्या है, एक हो गया महाराज, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, ये पांच हो गया, छह हो गया, सात हो गया, आठ हो गया, नौ हो गया, दस हो गया, ग्यारह हो गया, ये बारह हो गया, ये तेरह हो गया, ये चौदह हो गया। बताइए, कोई भी मैनुअली नहीं गिनना। मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि जब भी अच्छी जगह आपका मन लगने लगे तो समझ लेना बड़ी प्रभु कृपा है आप पर। लेकिन अगर अच्छी जगह से मन हटने लगे तो याद रखना कि तुम्हारे अंदर कोई एक ऐसी चीज हावी हो रही है जो तुमको सिर्फ तुम्हारा सर्वनाश करके छोड़ेगी। हमेशा बड़ों के पास बैठने से अगर तुमको बोरियत महसूस हो रही है, दादा दादी के पास बैठ के बातचीत करने में तुमको तकलीफ हो रही है और दोस्तों के साथ पब हाउस में पूरी रात बिता देने में दिक्कत नहीं हो रही है, तो कुछ तो ऐसा तुम्हारे ऊपर हावी हो रहा है जो तुमको अच्छा काम करने से रोकता है। अगर यही चीज हावी रही तो तुम्हें नष्ट होने से कोई नहीं रोक सकता। या अतुल अवस्थी की बात लिख लो कहीं किसी कॉपी पे, तुम कभी भी आजमा के देख लेना, मेरे ऊपर भरोसा मत किया करो कि अतुल सर सही कह रहे हैं। ये देखो ये तीन है, तीन में एक जोड़ोगे महाराज चार हो जाएगा, ग्यारह में एक जोड़ोगे तो ये बारह हो गया, एक में एक जोड़ोगे दो हो गया, बारह दो चौदह हो गया, बीस में एक जोड़ोगे इक्कीस, पांच में एक जोड़ोगे छह, तीन में एक जोड़ोगे चार, आठ में एक जोड़ोगे नौ, जोड़ दो झम से चालीस आ जाएगा। बोलो बात सही है। सारी प्लेस वैल्यू में एक एक जोड़ते चले जाओ, चौंतीस will be झमाझम जवाब बिल्कुल सही होगा। बताओ आनंद ले रहे हो कि नहीं? जम के आनंद लिया करो बात में एकदम। अब देखो ऐसे क्वेश्चन है, अब जो लोग अभी तक रुके हैं वो आनंद लेंगे इसका, वो हो हो आज तो सर मजा आ गई क्वेश्चन लगा के। लेकिन जो ऐसे क्वेश्चन को नहीं लगाएगा वो एग्जामिनर में, एग्जाम में भी सोचेगा महाराज मैं एक ठो भूल गया। क्यों? तुम्हारे कर्म थे इसलिए तुम भूल गए, तुम्हारी तैयारी में कमी नहीं थी, लेकिन तुम उतना सोचना ही नहीं चाहे तो भूल गए। तुम्हारे साथ नहीं हमारे साथ भी होता है बेटा, हमको भी कभी कभी अच्छी जगह मन नहीं लगता, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि हर अच्छी जगह पे अपना समय दें। जल्दी से बताओ, अभी भी लाइक नहीं है, अगर 4000 लाइक नहीं है तो सोचो मैं कितनी मेहनत करता हूं तुम्हें पढ़ाने में, और अभी भी 4000 लोगों ने अंगूठे का बटन नहीं दबाया। कुछ ऐसे हैं जो अभी भी छोड़ के रखे हैं। जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ, मेरे को 4000 लाइक देखना है। देखो इधर आओ। अब बोले महाराज क्या है, हमने कहा कि जब तुमको सूखा सूखा दिख रहा है, विदाउट एनी छीछा लेदर, विदाउट एनी छीछा लेदर तुमको ऐसा ऐसा दिख रहा है, तो एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, तीन दो पांच एक छह हो गया। बोले महाराज छह हो गया, बहुत शानदार। ये कितना हो गया, छह हो गया। तो बोले हाँ सर जी ये छह हो गया, तो इसको छह कर दिया। छह के बाद ये वाला सात हो गया, ये वाला आठ हो गया, मेरे हिसाब से आठ हो गया। अब जब आठ आंसर देने जाओगे तो अंदर से कोई है जो बोलेगा कि सरकार ये भूल गए, ये नौ कर लीजिएगा। हमने कहा हाँ यार हम तो भूल ही गए थे। तो जिनका आठ आया है वो गलत नहीं है, उनकी निगाहें यहां तक नहीं पहुंच पाती क्योंकि वो एक्स्ट्रा एडवांस समझते हैं खुद को। और सावधानी हटी और सब्जी पूड़ी बटी, याद रखना ज्यादा समय नहीं है, लेकिन जो लोग ध्यान देते हैं वो ठीक है। अगर हमने कह दिया कि तीन दो पांच एक छह, यानी एक दो तीन चार ये है और सात हो गया, आठ ये हो गया, बोले महाराज ठीक है, और इसके बाद एक ये बचा, और कहीं किसी को कुछ दिख रहा है? तो सुनना बहुत जरूरी है। और अभी भी चार हजार लाइक नहीं है। मैं बार बार कहता हूं कि जितनी मेहनत आपके लिए करता हूं, मेरे को सिर्फ गुरु दक्षिणा में अंगूठे वाला बटन चाहिए। जल्दी से लाइक एंड शेयर ठोको और मुझे बताओ सबको आनंद आ रहा है कि नहीं। ठीक है, इसका आंसर बता दो। रोड के किनारे मानसिक रूप से एक बीघा जमीन फ्री दूंगा, समझ लो प्लॉटिंग करके राजा बन जाओगे, लेकिन याद रखना इसका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं है। लेकिन अगर तुम मानसिक रूप से पा गए तो भगवान करे तुम इतना पैसा कमाओ कि इसको जल्द ही तुम अमल में ले आओ। रोड के किनारे एक बीघा जमीन free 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 free. अगर दिमाग है तो जल्दी से सोच के जवाब दे दो, लगा लो जितना दिमाग लगा सकते हो। थोड़ी देर के लिए टाइमर हटा देता हूं। अभी भी देखो जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, ये याद रखना तुम्हारे चैनल सब्सक्राइब करने से अतुल अवस्थी की सैलरी नहीं बढ़ती है। जैसे होता ना कि तुमने इतना चैनल सब्सक्राइब कर लिया, अतुल तुमने इतना सब्सक्राइब करा लिया, कल तुम्हारी सैलरी इतनी हो गई। भगवान ऐसा हो जाता तो मजा आ जाता। यहां कितनी भी मेहनत कर लो, कुछ एक सिस्टम है, जब तक वो नहीं करोगे तुम्हारी सैलरी नहीं बढ़ेगी, है ना। और ये चीजें अब ऐसा नहीं हमारे साथ कि हमारी इस पे सैलरी बढ़ जाएगी, नहीं तो, लेकिन चैनल सब्सक्राइब कर लोगे तो इसमें तुम्हारा फायदा है।
तो जरा समझ लो कि निस्वार्थ भाव से किया गया काम हमेशा तरक्की की ओर ले जाता है, हमेशा। अभी जितने लोग मेरे को देख रहे हो, कुछ नहीं करना जीवन में, एक अच्छा कदम उठाने के लिए एक सब्सक्राइब कर लो, ताकि कल मैं जब टाइम से आऊंगा, जीएस वाले सर टाइम से आएंगे, मैथ्स वाले सर टाइम से आएंगे, हमसे पहले इंग्लिश वाले हमारे आदरणीय भृगु सर पढ़ाते हैं, वो जब टाइम से आएंगे तो तुम हमेशा टाइम से जुड़ पाओगे। लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करोगे तो गलत हो जाएगा। जल्दी से पहले चैनल सब्सक्राइब कर लो। गलत है रे करेजा, गलत है, गलत है, हम बता रहे हैं बिटवा, हम बता रहे हैं गलत है। अभी हम बताएंगे तो तुम्हारा मुंह इतना बड़ा सा हो जाएगा, आए रे गलत हो गया। लेकिन पहले एक बार चैनल सब्सक्राइब करो और मेरे को बताओ कितने लोगों ने चैनल, कितने नए लोग हैं जो आज मेरे जीवन में आए हैं और कितने लोगों ने चैनल सब्सक्राइब कर लिया, जल्दी से हारी मानो बताएं। चौथा गलत है, है बोल दिए कि सर इसमें कोई, अरे ऐसा नहीं है, इसका आंसर होगा ये, भाई एक बीघा जमीन लगाया हूं, क्यों? इस पे मिरर इमेज का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, जितनी भी चीजें पड़ी हैं लिखी हैं इसका मिरर इमेज बनाओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मिरर इमेज सेम रहेगी, याद रखना। सी पे मिरर इमेज का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब कर लिया, थैंक यू सो मच मेरे भाई, थैंक यू सो मच, दिल की गहराइयों से धन्यवाद कि अब तुमने जिंदगी में अपनी अच्छाई के लिए अपने जीवन, भाई कोई ऐसा नहीं ना कि अतुल सर टिंकू जिया पे नाच रहे हो, है ना, कट्टो गिलहरी चमक छल्लो रानी पे अगला नाच देखिए अतुल सर का, ऐसा तो नहीं है दोस्त। जो भी समय लेता हूं कुछ अच्छी चीज ही बताने का समय लेता हूं, तो मेरे भाई इसलिए कहता हूं चैनल सब्सक्राइब कर लो। बाकी हर इच्छा नारायण की, जो तुम्हारा मन हो वो करो, लेकिन एक बार चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लो, ये दिल से दरखास्त है तुम्हारे लिए, ठीक है। अब मेरी बात समझना, बोले महाराज क्या अभी भी 300 लाइक कम है, सोचो कितना गलत बात है। जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबा के लाइक करो, मजा आई तो भाई इस पे मिरर इमेज का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बाकी सब है, सब में मिरर इमेज का कुछ ना कुछ इफेक्ट पड़ जाएगा, ठीक है। 200 वर्ष में कितने लिपि वर्ष होते हैं नहीं बता पाओगे, बता दो तो जानो। 200 में कितने लिपि वर्ष होते हैं, ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ, कितने लिपि वर्ष होते हैं जल्दी से बताओ। 200 साल में कितने लिपि वर्ष होते हैं जल्दी से बताओ। अच्छा, और जितने लोग चैनल सब्सक्राइब कर लिए हैं, अगर मैं मानता हूं कि पेरेंट्स की भूमिका में मां बाप हैं, लेकिन गार्जियन की भूमिका में तुम्हारा भाई है, ये हमेशा याद रखना। जिंदगी में कुछ भी गलत नहीं होने दूंगा तुम्हारे साथ। अब जल्दी से सोचो, अब देखो, बोले महाराज क्या, देखो किसी ने बोला कि 200 साल में कितने लिपि वर्ष होते हैं, बोले हां महाराज, हमने कहा बेटवा 100 साल में 100 साल में 23 लीप ईयर होते हैं, मतलब 100 साल में 23 बार। तो बोले सर अगर हर चौथा साल लीप ईयर होता है तो फिर हर चौथा साल अगर लीप ईयर होता है तो 24 होना चाहिए। सॉरी देखो मैं क्या बोल रहा हूं, मेरा भी दिमाग उड़ गया है। 24 लीप ईयर होते हैं, मतलब 25 लीप ईयर होना चाहिए, 25 चौक 100। सॉरी सॉरी, भावनाओं में बह के कभी कभी गलती हो जाती है, दिमाग कहीं कुछ और सोच रहा होता हूं, लिख कुछ और देता हूं। I apologise from bottom of my heart. <laughs> मतलब कहने का कि 25 चौक 100 महाराज, यहाँ पे 25 लीप ईयर होना चाहिए। अगर हर चौथा साल लीप ईयर होता है तो 25 साल 25 लीप ईयर होने चाहिए। हम कहें हाँ महाराज, अगर 25 लीप ईयर होने चाहिए तो यहाँ पे 24 क्यों है? क्योंकि बेटा जी 100 जो है वो सेंचुरी है और सेंचुरी हमेशा 400 से डिवाइड होती है और 100 को 400 से डिवाइड नहीं किया जा सकता, इस वजह से यहाँ पे 100 साल में 24 लीप ईयर, क्योंकि जैसे लीप ईयर होता है वैसे सेंचुरी लीप ईयर होता है। इस वजह से अगर कोई कहे कि 100 साल में 24 लीप ईयर क्यों है, तो बोलो मैंने 96 तक ही काउंट किया है, क्योंकि सौवां ले लूँगा तो सेंचुरी हो जाएगी, और सेंचुरी अगर हो गई तो फिर उसे सेंचुरी लीप ईयर होने के लिए 400 से डिवाइड होना पड़ेगा। तो बोले सर वर्ष और सेंचुरी में क्या फर्क होता है? मैंने कहा जिस वर्ष के पीछे डबल जीरो होता है उसे सेंचुरी कहते हैं। जैसे 1900 सेंचुरी है, जैसे 1800 सेंचुरी है, 2000 सेंचुरी है, 1700 सेंचुरी है, 1600 सेंचुरी है। जिन वर्ष के पीछे डबल जीरो होता है उन्हें सेंचुरी कहा जाता है, और सेंचुरी हमेशा 400 से डिवाइड होगा तो वह लीप सेंचुरी वर्ष होगा, यानी अधिशताब्दी वर्ष होगा। और अगर आपका ईयर है, जैसे 1948 क्या है, ईयर है, अठारह क्या है, ईयर है, उन्नीस सौ चौरानवे क्या है, ईयर है, और ये हमेशा चार से डिवाइड होना चाहिए, तो इसीलिए 100 में 24 लीप ईयर होते हैं, सौवां नहीं लेते क्योंकि वो सेंचुरी है, सेंचुरी हमेशा चार सौ से डिवाइड होता है। तो 200 में बोले तो 24 और 24 48 होगा, ना कि 50 होगा। बोलो बात सही है? मजा आया कि नहीं आया यार? पहले एक बात बता दो। हाँ, वाइफ का मतलब होता है विदाउट इंफॉर्मेशन, वो मोहब्बत भरी लड़ाई है यार। जीवन में अगर लड़ाई झगड़ा ना हो तो ज्यादा प्रेम हो ना तो चींटा लग जाता है। होना चाहिए पति पत्नी का लड़ाई झगड़ा, भाई बहन का लड़ाई झगड़ा, ये तो ईश्वर का आशीर्वाद है, होना चाहिए थोड़ा बहुत। बस ये मार पिटाई पे, बाल बाल नोचने पे और खरबोटने वाली जैसी स्थिति ना बने, बस थोड़ा बहुत विवाद तो जरूरी है, नहीं होगा तो आनंद ही नहीं आता, लड़का खुद ही छेड़ देता है, है ना, कुछ ही कर देगा, मम्मी परेशान कर देगा, कई दिन से मार ना खाए हो तो पता नहीं अजीब से पीठ में खुजली से होने लगती है, ए मम्मी मार नहीं रही है, चलो कुछ ऐसा करेंगे मम्मी मारे, फिर तो वो अलग बात है। होता है जीवन में, होता है, पता नहीं तुम लोगों में होता है कि नहीं, खुजली मचने लगती है, बहुत दिन से मार नहीं खाए, चलो मम्मी से मार खाया जाए, तो ये सब होता है जीवन में, हर चीज का आनंद लेना चाहिए। जब तुम पढ़े लिखे होते हो ना तो तुम्हें हर चीजों का मतलब समझ में आ जाता है। अब जरा देखो, ये आज का मैं एच डब्ल्यू दे रहा हूं, ये मैंने तुमको समझाया था। मेरी क्लास में आनंद आता है आप लोगों को, और तो एक बार मिलके कहो आज के आनंद की जय, है ना। इसी तरीके से माता रानी तुमको खूब समृद्धि दे, तुम खूब खुश रहो। और इसी तरीके से हमारा आनंदमय क्लास रोज शाम को छह बजे, मेरी टाइमिंग पता है कि नहीं, इधर आओ रे बाबा, मेरी रोज शाम को छह बजे और सुबह ग्यारह बजे क्लास होती है। कितने बजे होती है? शाम को छह बजे, सुबह ग्यारह बजे। और जितने लोगों को मैंने बुक किट ऑर्डर की थी, मजा आया ना किताब देख के, जो जो मतलब पूरी CHSL की बाउंड्रीज पूछते हो ना, जीएस वाले सर हाँ हिस्ट्री कितना पढ़े, जीएस वाले सर ये बताइए पॉलिटी में कहां तक आएगा, संसद आएगा, राष्ट्रपति का चुनाव, सर नहीं समझ में आ रहा कहां तक पढ़े। मैंने तुमको पूरी बाउंड्रीज बता दी कि इससे बाहर अगर एक क्वेश्चन भी आ गया तो तुम जो कह दोगे सर हार जाऊंगा। अगर CHSL की कसम से अच्छी तैयारी कर रहे हो तो बेटा जी मान जाओ अतुल अवस्थी की बात, जिंदगी भर याद रखोगे कि सर वो एक बात माना इसलिए आज हाथ में ज्वाइनिंग लेटर है। अच्छा मैं इतने विश्वास के साथ क्यों कह रहा हूं, दो मिनट सुन लो फिर चले जाना, पहले दो मिनट सुन लो। अगर मेरी मेरी विश्वास भरी बातों में अगर जरा सा भी दम है, मेरी बात समझना। तुम यहां पे ये जो मैं तुमको एक बार बुक दिखा रहा था, देखो ये जो मैं तुमको किताब दिखा रहा था, ये जो किताबें हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषा में थी, ये देखो, ये देखो जीएस की किताब दिखाया था कि अगर वर्बल, ये वर्बल रीजनिंग की किताब है। मैंने तुमको बताया था कि अगर तुमको किताब खरीदनी है तो adda247.com पे आओ। बोले महाराज आ गए। जैसे adda247.com पे आओगे, यहां ऑल कोर्स, ये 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 खुल के आएगा, तो ऑल कोर्सेस पे चले जाना, यहां SSC पे चले जाना। CHSL कहां लिखा है, बोले महाराज ये लिखा है। जैसे ही आ गए, अब ये बैच तुमको लेना हो लो, अगर तुम मुझसे पढ़ना चाहते हो तो मेरा 24 तारीख को बैच आ रहा है, जिसमें हम सारे के सारे लोग मतलब एकदम निचोड़ के पूरा चीजें ऐसे पिला देंगे घोर के। ये 24 तारीख को आ रहा है। लेकिन तुम जिन भी गुरुजी से पढ़ रहे हो उनको चरण दंडवत प्रणाम है कि वो भी बेटा जी बहुत मेहनत किए होंगे तो आपको पढ़ा रहे हैं, उनकी भी रिस्पेक्ट करो, उनसे भी पढ़ो। लेकिन उनसे भी पूछोगे ना तो ये यही कहेंगे कि अतुल अवस्थी की बात मानो, सही कह रहा था वो बंदा। क्यों सही कह रहा था? क्योंकि बात ही ऐसी, अड्डा का कंटेंट, जब मैं अड्डा में फैकल्टी नहीं था तो भी पढ़ता था, ये दुनिया जानती, क्योंकि कंटेंट के मामले में कोई तोड़ नहीं। ये टेस्ट सीरीज CHSL की लगाना चाहते हो, डिट्टो जैसे तुम पेपर हॉल में बैठोगे डिट्टो सेम है, पूरा हिंदुस्तान का बच्चा एक साथ देता है। और इसको परचेस करने के लिए जितना भी लिखा है तुम भूल जाओ, कम से कम सौ रुपया की छूट और मिल जाएगी अगर तुम वाई दो सौ बहत्तर एस लगा दोगे। और तुम्हारे साथ कोई भी समस्या आती है तो उसका complete whole sole responsible Atul Awasthi होंगे। ठीक, दूसरी बात, दूसरी बात कि आपके पास ये जो आगे आगे देख रहे हो, ये जो CHSL की किताब है, ये देखो तुम लोग CHSL में यही प्रॉब्लम होती है, सर मुझे बाउंड्रीज नहीं क्लियर कि कहां से कितना आता है। तो मैं बता रहा हूं, CHSL की ये बुक किट देखो, इस किताब में पंचानवे तो ई बुक है, मतलब जिसको तुम मोबाइल पे देख सकते हो, मोबाइल पे पढ़ सकते हो। पांच किताबें तुम्हारे घर आएंगी और ये जो किताब आएंगी जरा देखो तो तुमको इसमें सबसे ज्यादा जनरल अवेयरनेस वाली दिक्कत होती है, जीएस की बाउंड्रीज। देखो तुम खुद कहोगे कि सर आपने सही कहा, मैं नहीं कहता कि मैं कह रहा हूं तो खरीद लो, पैसा बहुत गाढ़े की कमाई है, बड़ा आराम से खर्च किया करो, ऐसे नहीं। देखो प्राचीन इतिहास में कहां कहां से क्वेश्चन बनते, तीन ही इतिहास होता है, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और ये वाला इतिहास, आधुनिक इतिहास। बोले हां सर। अब पता चला कि सर हम लेखपाल कर रहे हैं तो कितनी आएगी, सीजीएल का एग्जाम दे रहे हैं तो कितनी जीएस आएगी, हम महाराज ये ग्राम विकास अधिकारी दे रहे हैं तो कितनी जीएस आएगी।
प्राचीन इतिहास से अभी तक SSC CHSL में जितने क्वेश्चन बने हैं और जितने जहां जी जो टॉपिक आते हैं, प्राचीन इतिहास का बहुविकल्पी प्रश्न अलग होगा, मध्यकालीन इतिहास का बहुविकल्पी प्रश्न समझाया, मतलब पहले चैप्टर होगा फिर उनके बहुविकल्पी, पहले चैप्टर होगा, और लेकिन जो बहुविकल्पी प्रश्न होंगे वो वही होंगे जो अभी तक पूछे गए हैं। और फिर आधुनिक आधुनिक इतिहास का बहुविकल्पी प्रश्न, ये तो इतिहास की बाउंड्रीज हो जाएगी, ठीक है। फिर जब आगे बढ़ोगे तो भूगोल का तुम्हें पता चलेगा कि भूगोल में कहां से कहां तक की चीजें, सौरमंडल से कहां से कितने क्वेश्चन बनते हैं। अब देखो सौरमंडल एक सौ पैंसठ से एक सौ अड़सठ, छाछठ, सड़सठ, अड़सठ, यानी तीन पेज में आगे पीछे मिला के तीन पेज में तुमको कंप्लीट सौरमंडल समझा देगा। लेकिन जितना CHSL में पूछा जाता है, सौरमंडल तो बहुत बड़ा है ना, अगर समझाने पे आ जाए तो कम से कम छह छह घंटे की छह सात क्लास लग जाएगी, लेकिन वो यूपीएससी लेवल है, बड़ा लेवल है। लेकिन CHSL का बाउंड्रीज यहां से पता चलेगा, भूगोल की अपनी बाउंड्रीज क्लियर हो जाएगी, भारतीय अर्थव्यवस्था की अपनी बाउंड्रीज है कि कहां से कितने क्वेश्चन बनते हैं, अर्थशास्त्र के, ये देखो, ये समझ में आया, ठीक है। आगे देखो और बड़ा कर देना ताकि दिख जाए। ये देखो अर्थशास्त्र से कितने क्वेश्चन बनते हैं, ये देखो पारंपरिक सामान्य ज्ञान से कितने क्वेश्चन बनेंगे, भौतिक विज्ञान में कहां कहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, रसायन विज्ञान में कहां से आता है, और यहां पे ये देखो जीव विज्ञान में कितना आता है। तो कभी भी इस तरीके के क्वेश्चन, ये ये जो जितनी मैं तुमको किताबें बता रहा हूं सारी किताबें ये यहां पे, ये तुम्हारे पास हार्ड कॉपी में पहुंचेगी, लगभग इतनी इतनी किताबें पहुंचती हैं और इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, मैं गारंटी है। और जिनकी जिनकी बुक नहीं आई है, मैं फिर बोल रहा हूं, जितने लोगों ने लिख रहा है बुक नहीं आई, बुक नहीं, बेटा जी अगर थोड़ा सा भी पिन कोड का इशू है मैं पहुंचवाऊंगा, बस एक दिन और इंतजार कर लो, क्योंकि एक दिन में यहां से डिलीवरी, जहां से डिलीवरी जो पार्टनर है उनसे बात हो जाती है कि इस पिन कोड पे दिक्कत है, तो हमारे जो एग्जीक्यूटिव है वो आपसे फोन में बात करके माउथ टू माउथ पहुंचा देंगे, दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन हां, अगर मैं आपको किताबें इतनी बता रहा हूं तो आप सबका रिकॉर्ड वाई दो सौ बहत्तर एस ऑफर कोड लगा देना। जैसे देखो अब तुमने ये किताब मान लो खरीदी, देखो हम तुमको वाई दो सौ बहत्तर एस बताते हैं। देखो जैसे मान लो ये किताब तुमने खरीदी, व्यू ऑफर पे गए, ठीक है, और यहां पे सपोज करो तुमने अपना कोई भी जो भी तुम्हारा जीमेल आईडी ए, ये अपना जीमेल डाला, मैं तो एक एग्जांपल डाल रहा हूं, ठीक है, और यहां पे कूपन कोड लगा देना वाई दो सौ बहत्तर एस और अप्लाई कर देना। जैसे अप्लाई कर दोगे ये देखो एक हजार इक्यानवे रुपए की हो गई, और यहां पे सीधे सीधे डिस्काउंट देखो तुम्हें अच्छा खासा लंबा चार हजार पांच सौ निन्यानवे की थी, वाई दो सौ बहत्तर पे थोड़ा डिस्काउंट रेशियो अलग है, मतलब जितना ये दिख रहा है एक सौ इक्यानवे रुपए से चवन्नी एक्स्ट्रा नहीं लगेगी, ये बात याद रखना, चवन्नी एक्स्ट्रा नहीं लगेगी, एक सौ इक्यानवे, एक हजार इक्यानवे रुपए ही तुमको सिर्फ देने हैं और तुमको सिर्फ कूपन कोड लगाना है वाई दो सौ बहत्तर एस, इस पे ये किताब तुम्हारे पास पहुंचे। अगर मेरा बैच लेना चाहते हो तो जो नए लोग हैं मैं बता दूं, बैच जब परचेस करना, बैच के लिए हमेशा वाई दो सौ बहत्तर लगाना, सिर्फ वाई दो सौ बहत्तर लगाना। लेकिन जब टेस्ट या बुक खरीद रहे हो, टेस्ट या बुक खरीद रहे हो तो याद रखना वाई दो सौ बहत्तर तो लगाना, आगे एस लगाना मत भूलना। अगर टेस्ट बुक, टेस्ट या बुक खरीद रहे हो तो एस आगे लगा देना, नहीं तो वाई दो सौ बहत्तर लगा देना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है, कोई डिलीवरी चार्ज नहीं, कुछ नहीं लगेगा। जितना एक हजार इक्यानवे दशमलव बाईस दिखा रहा है बस इतना ही आएगा, कोई डिलीवरी चार्ज नहीं लगेगा, ठीक है। बस आपको जाना है adda247 डॉट कॉम पे, ये मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है। ऑल कोर्सेज पे आओगे, SSC CHSL पे जाओगे, ये कूपन कोड लिख लो कॉपी पे, वाई दो सौ बहत्तर एस, किताब तुम तक पहुंच जाएगी, ठीक है। Thank you so much. तो कल फिर मिलेंगे शाम को 6 बजे और सुबह 11 बजे। Thank you so much, love you all.